अस्सलामुअलैकुम, एक जुगाड़ू रेसिपी के साथ मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ। आज जुगाड़ हम क्या करेंगे, आज हम जुगाड़ करेंगे ब्रेड के साथ। Leftover Bread के जो कॉर्नर होते हैं बस उसी को हम रीयूज़ करेंगे, मतलब लेफ़्ट ओवर हो जाते हैं, वो किसी काम के नहीं रहते, सिर्फ ब्रेड क्रम्स ही बनता है, उसके कुछ नहीं बनता। लेकिन मैंने इन कॉर्नर्स के साथ आपको पहले भी बहुत सारी चीज़ें बना के दिखाई हैं। आज हम पिज़्ज़ा बनाएंगे और पिज़्ज़ा भी घर की चीज़ से बनाएंगे। तो बस इंतज़ार किस बात का है, रेसिपी की तरफ चलते हैं। ओवन और विदाउट ओवन दोनों तरह से हम बनाएंगे। एक मफ़िन ट्रे ले लें आप, वरना अगर आपके पास मफ़िन ट्रे नहीं है तो मैं आपको बताऊं, ये कटोरी आपके घर छोटी सी स्टील के जो हो, बस आप वो लें और इसको ऑयल से आप ग्रीस कर लें। ऑयल से अच्छे से ग्रीस कीजिएगा। और इसके बाद ये जो हमारे पास ब्रेड के कॉर्नर्स हैं ये वाले, इसको मैंने जब ब्रेड रोल बना रही थी तब मैंने कहा था कि एहतियात से काटें कि आपके जो कॉर्नर्स हैं वो एक दूसरे से जुड़े रहें। तो इस तरह से आपने जोड़ते हुए कॉर्नर्स कट करने हैं और अगर ना भी जुड़ें तो ये देखें जुगाड़, अगर टूट जाएं तो इनको आपस में मिला के बस किसी भी तरह आप जो कटोरी है या फिर आपके पास मफ़िन ट्रे है उसके अंदर अच्छे से इसको सेट कर दें। उसके अलावा अगर आपके पास ब्रेड कॉर्नर्स बिल्कुल टूटे फूटे हैं, मतलब सीधे हैं ही नहीं, तब भी आप इसको इस तरह से गोल मोल करके आप शेप दे सकते हैं। मैं कटोरी में भी आपको सेट करके दिखाऊंगी और बिल्कुल टूटे हुए हैं, ये देखें ये सारे कॉर्नर्स आपस में टूट रहे हैं। तो इसको आपने इस तरह से सेट करना है और जो टूटे हुए कॉर्नर्स हैं उसको भी आपने बस इसी तरह से अंदर प्लेस करना है। वो मैं आपको कटोरी में रख के दिखाऊंगी। देखिए मैंने कटोरी ली और अब इसमें ब्रेड के जो कॉर्नर्स हैं टूटे फूटे उसको इस तरह से आप सेट कर लें और बस इजीली आपका पिज़्ज़ा इस तरह से बन जाएगा। जो टूटे फूटे कॉर्नर्स हैं ना उसको कहीं भी आपको जगह मिले ना, बस वहाँ पर आप सेट कर दें। और बस इस तरह से जब सब सेट हो जाएं कॉर्नर्स ब्रेड के तो इसके ऊपर आप केचप लगा दें। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस है तो वो पिज़्ज़ा सॉस लगा दें। उसके बाद हम लेंगे हमारी होममेड चीज़, जिसको हमने बग़ैर दूध के, बग़ैर ज़्यादा ख़र्चा किए घर ही में बनाई है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये घर की बिना दूध के बनी हुई चीज़ है। बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली रेसिपी है और आसानी के साथ ये चीज़ बन जाती है। इसके पहले मैंने आपके साथ एक लिक्विड चीज़ की, पिज़्ज़ा चीज़ की ही रेसिपी शेयर की थी, वो भी बहुत अमेजिंग है। उसके अलावा अक्सर ऐसा भी होता है कि हम कोई ऐसा स्नैक बनाते हैं जिसमें लिक्विड चीज़ नहीं डाल सकते, क्योंकि लिक्विड चीज़ डालेंगे तो वो बहकर बाहर निकलने लगेगी। जैसे कि किसी फिलिंग वगैरह में हम लिक्विड अगर चीज़ डालेंगे तो हमारी फिलिंग लिक्विड ही हो जाएगी। तो उसमें आप इस तरह से चॉप करके आप चीज़ डाल सकते हैं। जैसे आप पोटैटो बॉल्स भी बना सकते हैं, उसके बीच में पोटैटो बॉल्स के बीच में आप यही वाली चीज़ रख सकते हैं एज अ चीज़ और बस इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने चॉप कर लिया। उसके अलावा ये चीज़ मल्टीपर्पज़ है, इसको आप स्लाइस में कट करके भी चीज़ के ऊपर, पिज़्ज़ा के ऊपर, बर्गर के ऊपर आप रख के एंजॉय कर सकते हैं। तो बस इन चॉप की हुई चीज़ को मैंने इस तरह से ब्रेड के ऊपर जब केचप लगाया, केचप के ऊपर मैंने ये चीज़ प्लेस कर दी। उसके बाद मैंने शिमला मिर्च चॉप करके डाली है, उसके अलावा टमाटर चॉप करके डालें, उसके अलावा मैं इसमें प्याज डालूँगी। अगर आप चाहें तो इसमें चिकन टिक्का की बोटियाँ भी डाल सकते हैं, टॉपिंग आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। उसके अलावा अब मैं इसमें स्लाइस डालूँगी चीज़ का, यही वही वाली चीज़ है, इसको मैं इस तरह से स्लाइस में कट करूँगी और इसके ऊपर इस तरह से प्लेस कर दूँगी ताकि हमारा पिज़्ज़ा अच्छा सा चीज़ी बन के तैयार हो। इसकी रेसिपी आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप खुश हो जाएंगे ये चीज़ इस्तेमाल करके। इसके ऊपर बस ये मैंने चीज़ की स्लाइस रख दी, उसके ऊपर मैं चाट मसाला स्प्रिंकल करूँगी। उसके अलावा ओरिगानो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है पिज़्ज़ा के लिए, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस तरह से पिज़्ज़ा का, तो ओरिगानो इसके ऊपर मैं स्प्रिंकल करूँगी। उसके अलावा कुटी हुई लाल मिर्च, इससे लुक बहुत अच्छा आता है। तो ये हमारी पिज़्ज़ा की टॉपिंग कंप्लीट हो गई है। अब एक बर्तन को हम प्री हीट करेंगे, उसके ऊपर कोई भी स्टैंड रखेंगे। इस तरह से मैंने प्लेट उल्टी कर दी, उसके ऊपर ये आप कटोरी रखें, उसको कवर करें, चीज़ मेल्ट होने तक बेक करें जब तक हदीस देखते हैं। तो ये जो मफ़िन ट्रे में मैंने पिज़्ज़ा सेट करके रखे थे, इनको मैंने ओवन में बेक किया। उसके अलावा ये कटोरी वाला जो है इसको आप बेक कर सकते हैं, वरना ये मफ़िन ट्रे भी आप अगर चाहें तो आप किसी भी बड़ी बर्तन में इसको बेक कर सकते हैं। मफ़िन ट्रे रखें और इसको बेक कर लें। बस चीज़ मेल्ट हो इतने आपने बेक करना, उससे ज़्यादा बेक नहीं करना। मीडियम लो फ्लेम पे आप बेक नहीं कीजिएगा, मीडियम हाई हीट पे इसको बेक कीजिएगा ताकि हमारी ब्रेड क्रिस्पी ना हो ओवर और हमारा जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट होके पूरे पिज़्ज़ा में फैल जाए। और ओवन का टेम्परेचर भी आप थोड़ा हाई रखिएगा ताकि चीज़ जल्दी से बस मेल्ट हो जाए, वरना ब्रेड आपकी क्रिस्पी होगी तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। और अगर आपने क्रिस्पी पिज़्ज़ा खाना है तो आप ब्रेड को भी क्रिस्पी कर सकते हैं। पीछे से इसका लुक देख लें कितना परफेक्ट हमारा बेक होकर आया है। और जब हमने इसको बेक नहीं किया था उससे पहले हमारे ब्रेड खुल रहे थे, लेकिन जब हम इसको बेक कर देंगे तो हमारे ब्रेड ये देखें आपस में इस तरह से जुड़ चुके हैं और परफेक्ट राउंड शेप इन हमारे पिज़्ज़ाज़ का बनके तैयार हो गया है। तो मज़ा आया ना ये रेसिपी देख के। ब्रेड के कॉर्नर से हमेशा हम ब्रेड क्रम्स ही बनाते हैं, लेकिन मैंने आपको इन ब्रेड कॉर्नर से दूध दुलारी भी पहले बनाना सिखाई है, उसके अलावा रबड़ी भी बनाना सिखाई है, उसके अलावा ये मेरे ख्याल से तीसरी रेसिपी है ब्रेड कॉर्नर्स के साथ। तो रेसिपी अगर थोड़ी भी अच्छी लगी हो ना तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये इसका फाइनल लुक है और इसको मैं बाइट करके भी आपको दिखाऊंगी कि इसका परफेक्ट टेक्सचर किस तरह का है और हमारी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। आप देख रहे हैं ना हमारी होममेड चीज़ कितनी अच्छे से मेल्ट हुई है, सिर्फ चंद घर की चीज़ों से ही हमने चीज़ बना के तैयार की थी बिना दूध के। तो इसका फाइनल लुक देख लें, मैंने बाइट किया है और इसका अंदर से टेक्सचर देख लें कितना परफेक्ट हमारे पिज़्ज़ा का बनकर आया है। तो मिलता है किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।